इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो लैपटॉप के कंपैरिजन के बारे में। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दो अलग अलग लैपटॉप्स हैं जो कि एचपी की कंपनी के होने वाले हैं, उनका मैं आज आपको इस वीडियो में कंपैरिजन देने वाला हूं। तो ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि मैं आप लोग के लिए मेरे चैनल पर ऐसी ही एजुकेशनल, इंफॉर्मेटिव और वैल्यूएबल वीडियोस लेकर आता रहता हूं, जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल, बहुत मददगार होने वाली है, जो कि आपकी एजुकेशन नॉलेज को बढ़ाएगी और बहुत अच्छी नॉलेज आपको मेरी वीडियोस से मिलने वाली है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको और ऐसी ही एजुकेशनल, इंफॉर्मेटिव और वैल्यूएबल वाला कंटेंट मिलता रहे। देखिए दोस्तों, मेरे चैनल पर और भी बहुत सारी वीडियोस अपलोड है, अलग अलग लैपटॉप संबंधी जानकारी उनमें मैंने आपको दे रखी हुई है। ये जिन लैपटॉप के बारे में आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं उनके बारे में भी एक डेडिकेटेड एक अलग से भी वीडियोस अपलोड है, आप चाहें तो वो वीडियोस भी देख सकते हैं, उनमें भी आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो देखिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं वीडियोस को और वीडियो को एंडिंग तक देखिएगा, क्योंकि इनका हम कंपैरिजन करेंगे, कुछ स्पेसिफिकेशन, कुछ हाईलाइट्स और इनके प्राइस के बारे में। सबसे पहले मैं आपको दोनों के लैपटॉप्स के नाम बता देता हूं और उनकी प्राइस बता देता हूं कि क्या प्राइस के होने वाले हैं, ताकि आप कंपेयर कर सकें कि दोनों में से कौन सा बेस्ट लैपटॉप होने वाला है। तो देखिए दोस्तों, नाम पे ध्यान देते हुए मैं बताता हूँ क्या उनका नाम होने वाला है, जो कि एचपी के साइड से है। तो एक लैपटॉप है जो कि है एचपी का OMEN Intel Core i nine thirteen generation के साथ, और दूसरा जो है एचपी का Spectre Folio Intel Core i seven tenth generation के साथ, जो कि एक ओमेन सीरीज का है और जो एक स्पेक्ट्री फोलियो सीरीज का है, जिसमें आई सेवन का टेंथ जनरेशन है और एक में आई नाइन का थर्टीन जनरेशन है। मैं जब भी आपको कहूँ आई नाइन का थर्टीन जनरेशन के बारे में बताऊं तो आप समझिएगा HP OMEN की बात हो रही है। जब मैं आपको आई सेवन टेंथ जनरेशन के बारे में बोलूं तो आप समझ जाइएगा कि HP Spectre Folio के बारे में बात हो रही है। तो अब बात कर लेते हैं आई नाइन थर्टीन जनरेशन वाले की प्राइस की। तो दो लाख इकहत्तर हजार, two lakh seventy one thousand इनकी प्राइस होने वाली है आई नाइन थर्टीन जनरेशन वाले की, और i seven thirty tenth generation वाले की प्राइस होने वाली है टू लाख थर्टी नाइन थाउजेंड। ये तो उनका प्राइस था। अब नीचे डिटेल्स में देखते हैं, प्राइस में थोड़ा सा फर्क जरूर है, लगभग आपको प्राइस में फर्क लगभग तीस हजार रुपए का फर्क देखने के लिए मिल रहा है। तो तीस हजार में हम देखते हैं कि सच में इसमें तीस हजार की कुछ स्पेशल चीजें इसमें एडेड हैं या फिर नहीं है। अब देखिए फ्रेंड, नीचे बात करते हैं हाईलाइट्स की। तो सबसे पहले आपको आई नाइन थर्टीन जनरेशन वाले की हाईलाइट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें आई नाइन थर्टीन जनरेशन का प्रोसेसर है और इसमें बत्तीस जीबी की D D R five RAM देखने के लिए मिल रही है। विंडो इलेवन ऑपरेटिंग सिस्टम है, वन टेराबाइट की एस एस डी देखने के लिए मिल रही है। सिक्सटीन इंचेस की डिस्प्ले, बहुत शानदार साइज मिल रहा है डिस्प्ले का। ये साइज में आप आसानी से आप जो भी चीज देखेंगे, गेमिंग वगैरह, मूवी वगैरह, परफॉर्मेंस बहुत अच्छी आपको डिस्प्ले क्वालिटीज मिलने वाली है। अब बात करते हैं आई सेवन टेंथ जनरेशन वाले की। तो इसमें आई सेवन टेंथ जनरेशन का प्रोसेसर है और सोलह जीबी की D D R three RAM है। इसमें बत्तीस जीबी की है, इसमें सोलह जीबी की सीधी आधी, इसमें वन टेराबाइट की एस एस डी है, इसमें पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी है आई सेवन टेंथ जनरेशन वाले में। और इसमें सोलह इंचेस की डिस्प्ले, इसमें थर्टीन पॉइंट थ्री इंचेस की डिस्प्ले देखने के लिए मिल रही है। बस इसमें एक प्रॉफिट ये है कि आई सेवन टेंथ जनरेशन वाला है जो कि टच स्क्रीन डिस्प्ले है इसमें, है ना। और इसमें Microsoft Office full crack version मिल रहा है दो हज़ार उन्नीस होम एंड स्टूडेंट के लिए। तो अब देखिए दोस्तों नीचे बात कर लेते हैं जो कि होने वाला है आई नाइन थर्टीन जनरेशन वाला है, जो कि गेमिंग लैपटॉप है। ये टू इन वन है, है ना। यहाँ पे ऐसा लिखा हो प्रोसेसिंग मल्टीटास्किंग हर एक चीज में काम करने वाला है। इसकी सीरीज है ओमेन, उसकी सीरीज है स्पेक्ट्री फोलियो। ये गेमिंग के लिए सूटेबल है, ये प्रोसेसिंग मल्टीटास्किंग के लिए सूटेबल है। आई सेवन टेंथ जनरेशन वाला प्रोसेसिंग मल्टीटास्किंग के लिए है और आई नाइन थर्टीन जनरेशन वाला जो है जो कि गेमिंग के लिए सूटेबल होने वाला है। टच स्क्रीन एक में मिल रही है जो कि आई सेवन टेंथ जनरेशन वाला है, इसमें टच स्क्रीन डिस्प्ले आपको मिलेगी, आप टच करके आप आसानी से उसको चला सकते हैं। अब देखिए नीचे और डिटेल्स में बात करते हैं क्या चीजें होने वाली है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है यहाँ पे कि टच स्क्रीन के साथ साथ और क्या चीजें देखने के लिए मिल रही है। तो वेब कैमरा यहाँ पे full H D wide version I R web camera देखने के लिए मिल रहा है। और पोर्ट्स की बात करते हैं, पोर्ट्स सब में सेम देखने के लिए मिल रहे हैं दोनों लैपटॉप्स में, जिसमें टाइप सी के दो पोर्ट्स देखने के लिए मिल रहे हैं और टाइप ए के दो पोर्ट्स देखने के लिए मिल रहे हैं। एच डी एम आई पोर्ट और चार्जिंग पोर्ट आपको दोनों में देखने के लिए मिल रहा है। Same frequency, same rate, same speed के साथ देखने के लिए मिल रहा है। सील पैक में दोनों के साथ सेम चीजें मिलेंगी, जैसे कि laptop, power adapter, user guide, warranty documents, ये सब चीजें आपको सेम देखने के लिए मिलने वाली है। प्रोसेसर की बात करते हैं, प्रोसेसर का नेम होने वाला कोर आई नाइन, एक का प्रोसेसर होने वाला कोर आई सेवन। क्लॉक स्पीड की बात करते हैं, फाइव पॉइंट फोर जीरो गीगाहर्ट्ज की क्लॉक स्पीड है आई नाइन थर्टीन जनरेशन वाले के साथ, और कोर आई सेवन वाले के साथ जो कि आई सेवन टेंथ जनरेशन वाला है उसकी स्पीड होने वाली है फोर पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज। मतलब स्पीड में बहुत ज्यादा डिफरेंट देखने को मिल रहा है, जिस हिसाब से तीस हजार का प्राइस एक्स्ट्रा मिल रहा है। सिर्फ एक टच स्क्रीन को अगर आप हटा दें तो बहुत अच्छी क्वालिटीज है। तीस हजार रुपए में आपको बहुत शानदार शानदार क्वालिटीज और ज्यादा अपग्रेड अपग्रेडेशन इसके साथ देखने के लिए मिल रहा है।
रैम की बात करते हैं, बत्तीस जीबी की D D R five RAM है, इसमें सोलह जीबी की D D L P D D R three RAM देखने के लिए मिल रही है। इसके बात करते हैं जो कि मैंने आपको बात विंडो इलेवन इसमें मिल रहा है, आई सेवन टेंथ जनरेशन वाले में विंडो टेन देखने के लिए मिल रहा है। और देखिए नीचे अगर डिटेल्स में अगर चीजों की बात करते हैं और क्या होने वाली है, ग्राफिक कार्ड की अगर बात कर लेते हैं तो इसमें आई नाइन थर्टीन जनरेशन वाले के साथ एनवीडिया का GeForce R T X forty seventy देखने के लिए मिल रहा है और आई सेवन टेंथ जनरेशन वाले के साथ एनवीडिया का जी फोर्स जी टी एक्स देखने के लिए मिल रहा है। जी टी एक्स सीरीज यहाँ पे नहीं लिखी, G T X thirty fifty या थर्टी सिक्सटी के साथ देखने के लिए मिलेगा। तो ग्राफिक कार्ड भी इससे बड़ा देखने के लिए मिल रहा है और इसमें आठ जीबी का जो कि है ग्राफिक कार्ड की मेमोरी है, बहुत शानदार है। इसमें चार जीबी की ग्राफिक कार्ड मेमोरी देखने के लिए मिल रही है। तो ये तो थी स्पेसिफिकेशन और फीचर्स दोनों लैपटॉप्स के बारे में, जो कि मेरे कंपैरिजन के हिसाब से तीस हजार के रेट्स में बहुत शानदार चीजें देखने के लिए मिल रही हैं, बहुत अच्छी क्वालिटीज के साथ भी देखने के लिए मिल रहा है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। आज की इस वीडियो में मैंने आपको दो लैपटॉप्स के बारे में कंपैरिजन दिया है, जो कि एक था HP OMEN Intel Core i nine thirteenth generation और एक था HP Spectre Folio Intel Core i seven tenth generation के साथ। तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं आप लोग के लिए मेरे चैनल पर ऐसी ही लैपटॉप रिव्यू वीडियोस लेकर आता रहता हूँ, अलग अलग लैपटॉप का कंपैरिजन वीडियो आप लोग के लिए लेकर आता रहता हूँ। तो मेरे साथ ऐसे जुड़े रहिए, मेरी वीडियोस के साथ जुड़े रहिए, ताकि आपको ऐसी ही जानकारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। मेरे चैनल पर और भी अलग अलग लैपटॉप संबंधित जानकारी वीडियोस अपलोड्स हैं, आप वो भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे हम किसी नेक्स्ट लैपटॉप इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोस के साथ। Take care, bye bye.